आज हम बहुत ही इजी और बहुत ही Crispy ये चटपटा रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। तो बनाना बहुत इजी है, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी है। इसे महीनों दो महीना तक स्टोर कर कर भी खा सकते हैं, इतना टेस्टी है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे इस चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक बड़े से मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें डालेंगे हम गेहूँ के आटे। तो हाँ फ्रेंड्स, आज का गेहूँ के आटे का रेसिपी है जो कि टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है। आप चाहे तो मैदा से भी बना सकते हैं, लेकिन हेल्दी बनाने के लिए हम गेहूँ के आटे का इस्तेमाल किए हैं। और साथ में डाल देंगे हम नमक स्वाद के अनुसार, और नमक को हम डाल लिए हैं। उसके बाद जीरा डाल देंगे। साबुत जीरा से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस रेसिपी में। और थोड़ी सी हम डाइजेशन के लिए डाल देंगे अजवाइन, और फ्लेवर भी अच्छा आता है इसके लिए डाल दीजिएगा ज़रूर से। और सारे चीज़ को हम कर देंगे मिक्स। आप चाहें तो बेकिंग सोडा एक चुटकी के करीब डाल सकते हैं, लेकिन हमने इसमें बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर कुछ का इस्तेमाल नहीं किए हैं। अब डाल देंगे इसमें घी, जो कि मेल्ट करके हम लिए हैं। आप चाहे तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसमें घी डालने से अंदर से बहुत ही Crispy करारे बनकर तैयार होते हैं। तो हो सके तो घी का इस्तेमाल कीजिए, अगर नहीं है तो आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे बढ़िया से मसलते हुए हम इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसका परफेक्ट मोम हो जाए और जितना मसालिएगा उतना ही हमारे Crispy करारे बनेगा। देखिए इस तरह से हम मुट्ठी बांध कर देखेंगे तो इस तरह से बंधना चाहिए, ज़्यादा मोयम नहीं होना चाहिए। और बस इसमें पानी थोड़े थोड़े पानी डालेंगे, एक बार में ज़्यादा नहीं डालिएगा वरना गीला हो जाएगा, क्योंकि इसके हमें ना बहुत ही सख्त आटा गूँथ कर तैयार करना है। एकदम से जितना हार्ड हो सके उतना हार्ड गूँथिए, जितना कि आपसे हार्ड गूँथ सके। बस इसी तरह से थोड़े थोड़े पानी डालते हुए हम इसको हार्ड आटा देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी मसल भी नहीं रहा, इतना हार्ड इसे करना है। जैसे कि मैं बोल रही थी, जितना हार्ड हो सके उतना हार्ड कीजिएगा, बिल्कुल भी गीला और मुलायम आटा नहीं गूँथना है। ऐसे बढ़िया से मसालना बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ आटे को हमें जोड़ना है। तो देख सकते हैं ये बहुत ही आसानी से ये जुड़ गया है। और बस ऐसे ही हमारा आटा होना चाहिए, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं और बिल्कुल भी मसल कर इसे चिकना नहीं करना है, इस तरह से रहने देना है। और इसे रेस्ट पर नहीं छोड़ना है, बस थोड़ी देर के लिए ढकते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस है वो कर लेते हैं। रेस्ट के लिए हम नहीं रख रहे हैं। अब ले लिए हैं एक बाउल, इसमें डाल लिए हैं दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और एक चम्मच गेहूं के आटे। अब क्या करेंगे, घी को मेल्ट कर लिए हैं और घी गर्म है, आप गर्म घी नहीं डालिएगा, थोड़ी सी ठंडा कर लीजिएगा। मुझे ध्यान में नहीं, बातों बात में गर्म घी ही डाल लिए तो, लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन थोड़ी सी ठंडा रहता है तो बेस्ट रिजल्ट आता है। अब ये साटा बना रहे हैं तो इसके हम बढ़िया से मिक्स करेंगे घी को डालकर। देख सकते हैं आप, ये साटा हमारा बनकर तैयार हो गया है इस तरह से। आप चाहे तो गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं, लेकिन क्या होता है ना, कॉर्नफ्लोर से बहुत ही अंदर तक Crispy बन जाता है, इसलिए हम कॉर्नफ्लोर डाले हैं। आपके पास नहीं है तो मैदा या आटे से भी बना सकते हैं। तो उसे रख दिए हैं साइड में, ले लिए फिर से ये डो। और इसे क्या करेंगे, ऐसे ही हल्का सा प्लेटफार्म पर इस तरह से हम देखिए चिकना कर लेंगे।
बिल्कुल भी इसे हमें मसलते हुए चिकना नहीं करना है, ऐसे ही जोड़कर हम चिकना कर लिए हैं। और बीच तर, बीच से इस तरह से चाकू से हमें कट करना है, हाथों से तो ये कटने से रहा। तो देखिए अंदर का टेक्सचर से देख सकते हैं कि कितना ये सख्त आटा है। तो बस इस तरह से चाकू से हम आठ पार्ट में डिवाइड कर देंगे। अगर आपका डबल है तो ज़्यादा आटा है तो आप दो बार में इस तरह से डिवाइड कीजिएगा। और देखिए इस तरह से हम बीच से काटे हैं, उसके बाद इस तरह से हम कट कर लिए हैं। तो टोटल हमारा आठ पीस कट कर तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। बस इसे क्या करेंगे, सारे को हम हटा लेंगे। और देखिए देखने से ही पता चल रहा होगा आपको कि आटा हमारा कितना सख्त है, लेकिन इसका जो बनता है रेसिपी इतना करारे, इसे हम खारी बिस्कुट बना रहे हैं, इतना करारे इतना Crispy बनता है कि मन करे बस खाता ही जाए। और इसे एक से दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं। एयर टाइट कंटेनर डब्बा में बहुत ही Crispy रहता है, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होता है। तो चलिए अब इसे हम बेल लेंगे। तो बेलेंगे हम इतना पतला बेलेंगे जी जितना आप खुद से बेल सके, जितना पतला हो सके उतना ही बढ़िया हमारा खारी बिस्कुट बनकर तैयार होगा। तो प्लेटफॉर्म पर भी हम इस तरह से आटा, सूखे आटा से छिड़क कर और इस तरह से घुमाते हुए बेलेंगे। बेलने में थोड़ा मेहनत लगता है, जोर लगाना होता है क्योंकि इतना हार्ड है कि जोर लगाने से ही बेलता है। तो बस इस तरह से आटे को हम स्प्रिंकल करेंगे और इसी तरह से हम बेल लेंगे। तो थोड़ी सी मेहनत लगता है लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनता है, बहुत ही टेस्टफुल बनता है फ्रेंड्स। बच्चे के तो खाना पीना छोड़कर बस यहीं पर भीड़ जाएंगे, इतना टेस्टी बनता है। तो देख सकते हैं हमारा बहुत ही अच्छा से ये बेल रहा है, बिल्कुल भी चिपकता नहीं है क्योंकि वो हार्ड है। तो देखिए इस तरह से हम बिल्कुल कागज़ की तरह पतले बेल कर तैयार कर लिए हैं। और अब इसे रखेंगे एक प्लेट में और इस तरह से फिर से हम बेल लेंगे। तो आठ पीसेज हैं हमारा, आठ पीसेज सारे को हम पहले एक बार में बेल कर तैयार कर लेंगे और एक के ऊपर एक रोटियां रख कर हम पहले छोड़ देंगे, मतलब रख लेंगे। और देखिए बहुत ही आसानी से ये भी हमारा बेल गया है। बस बेलने में ही थोड़ा मेहनत है, उसके बाद ये बिल्कुल भी मेहनत नहीं है। तो एक पर रखने से इस तरह से चिपके ना, इस तरह से आटा हल्का सा स्ट्रिंगल कर दीजिए ताकि चिपके ना। तो लीजिए आठ रोटियां हमारा सारे बेलकर तैयार हो गया है। प्लेटफार्म को भी साफ कर लिए हैं हम। अब एक रोटी हम इस तरह से रख लिए हैं और ले लिए हैं साटा। इस तरह से हम सारे पर गिराते हुए देखिए इस तरह से हम फैला लेंगे, बिल्कुल हाथों से हम फैलाएंगे ताकि सारे में बढ़िया से फैल जाए। और देखिए इस तरह से हम सारे रोटियां पर फैला दिए हैं। बस इसी तरह से प्रोसेस अपनाना है। अभी फिर से हम एक रोटियां फिर लिए हैं और इस तरह से बराबर से रखकर हम फिर से ऊपर से साटा लगाएंगे। बस इस तरह से साटा लगाने से ना इतना टेस्टी, इतना Crispy अंदर से बनता है कि क्या बताएं। तो बस तीन रोटियां हमने रखे हैं और इस तरह से हम रख लिए हैं। बस ये लास्ट वाले हैं, चार रोटियां का ही हम बनाएंगे। आप चाहे तो पाँच का भी बना सकते हैं। तो पाँच का बनाइएगा तो और भी मोटा और परतदार होगा, लेकिन हम चार आठ रोटियां हैं ना तो दो भाग में कर देंगे, इसलिए चार का ही हमने बनाए हैं।
बस इस तरह से चारों ऊपर से लगा लिए हैं। एंड पार्ट वाला भी, भी लगाना है और इस तरह से फोल्ड करेंगे। बस अब देखते जाइएगा प्रोसेस। बस इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। अगर आप चाहें तो साइज़ वाला जो मतलब टेढ़े मेढ़े है ना साइड वाला, उसको हटा सकते हैं कट करके चाकू से, लेकिन हम ऐसे ही सारे को फोल्ड कर देंगे। बस इस तरह से हम फोल्ड कर लिए हैं और अब देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट हमारा ये फोल्ड हो गया है। बस ऐसे ही हमें फोल्ड कर लेना है और अब इस तरह से देख सकते हैं कि कितना हमारे परतदार बनकर तैयार होगा। इतना परत जब आया है मुड़ने के बाद चार रोटियां ऐसे डाले हैं। बस इस तरह से हमें दोनों को बना लेना है। तो लीजिए दोनों हमारा बढ़िया से बन गया है। तो अब क्या करेंगे, इस तरह से हम नॉन स्टिक पेपर में इस तरह से हम इसे कवर कर लेंगे और इसे हम बढ़िया से कवर करके फ्रिज में रख लेंगे करीब पाँच छः मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं, पाँच छः मिनट काफ़ी है। तो लीजिए पाँच छः मिनट हो गया है तो इसे निकाल लिए हैं और बहुत ही अच्छा से टाइट है, क्योंकि घी के हम साटा बनाए थे ना तो थोड़ा सा जम जाता है तो हार्ड हो जाता है, बेलने में आसानी होता है। तो बस इस तरह से हम बेल लेंगे और चौकोन शेप में ही हमें रखना है। इस तरह से ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, हल्का सा मोटे हमें इस तरह से बेलना है, बिल्कुल भी गोल नहीं करना है। और अब हो गया है, देखिए इस तरह से हम अब इसे कटिंग करेंगे। तो कटिंग अब अपने हिसाब से शेप दे सकते हैं, ट्रायंगल शेप भी दे सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि हम चौकोन ही दें, लेकिन चौकोन शेप थोड़ा सीधा है और जल्दी भी होता है तो इसलिए चौकोन शेप हम दे रहे हैं। आप चाहें तो ट्रायंगल का शेप भी दे सकते हैं। बस इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे और हमारा खारी बिस्कुट का शेप तैयार होगा। बहुत ही परतदार और बहुत ही टेस्टफुल बनकर तैयार होता है, Crispy करारे। तो सारे को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और देख सकते हैं अभी से ही हमारा परत दिख रहा है और ये फ्राई करने के बाद और भी दिखेगा। सारा को हम कटिंग कर लिए, चलिए अब फ्राई करते हैं। इसके लिए हम देखिए तेल चढ़ाए हुए हैं गैस पे और हमारा तेल ना बढ़िया गर्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मीडियम सा एकदम से गर्म रहना चाहिए, नहीं तो हमारा परत जो है ना खुलकर नहीं आएगा। हाई फ्लेम पर तलिएगा तो परत नहीं खुलेगा, तो इसलिए एकदम से लो फ्लेम पर पहले हमें डालना है। और देखिए ज़्यादा एक बार में नहीं डालना है, इतने डाले हैं कि ये सारे देखिए फूलकर हल्का हल्का सा धीरे धीरे से ऊपर आ जाएगा, तेल के ऊपर फैलने लगेगा। तो आप देख सकते हैं परत हमारा बिल्कुल बढ़िया से खुल रहा है, आप देख सकते होंगे। और ये देखिए इस तरह से सारे परत हमारा खुलकर उभर जाएगा। कोई कोई में ऐसा होता है ज़्यादा पीस छोटा हो जाता है ना तो वो पूरे खुलकर अलग अलग सा हो जाता है, तो ज़्यादा छोटा पीस नहीं कीजिएगा, नहीं तो अलग अलग हो जाएगा सारे। और बस उलटते पुलटते हुए एकदम लो फ्लेम पर हमें इसे पकाना है। थोड़ा सा पेशेंस रखते हुए फ्राई कीजिएगा, नहीं तो परत नहीं आएगा उभर कर। और आप देख सकते हैं हमारा बहुत ही अच्छा Crispy कलर आ गया है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। और बचे हुए बैच भी इसी तरह से डालकर हम फ्राई करेंगे। और देखिए कितना मस्त देखने में ही लग रहा है कलर और इसका टेक्सचर। तो चलिए बचे हुए पीसेस भी हम डाल लेते हैं और इसी तरह से हम बिल्कुल सेम प्रोसेस से हम इसे फ्राई कर कर निकाल लेते हैं।
तो चलिए हमारा हो गया है, सब करते हैं। देखिए कैसा लगा है आज का रेसिपी, कैसा लगा फ्रेंड्स। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर और चैनल पर पहली बार आए हैं, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि हमारा हर एक वीडियो की आने की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और अपना कमेंट्स बॉक्स में प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कीजिएगा। देखिए कितना Crispy है, आप तोड़ने की मदद से ही देख सकते हैं कि कितना Crispy और कितना क्रंची बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल एकदम से चूर हो गया है। आप देखिए दो तोड़कर हम दिखाए हैं और कितना Crispy है, देख सकते हैं आप, देखने से ही पता चल रहा होगा। तो बस इस दिवाली पे इस नमकीन को ज़रूर बनाइए। kharibiscuitrecipe के बच्चे तो बहुत खुश होंगे और खाते हुए दिवाली का खुशियाँ मनाएंगे। एक बार ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में प्यारा सा कमेंट्स कर दीजिएगा। आज का रेसिपी कैसा लगा बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, बताइएगा ज़रूर। और इन्जॉय कीजिए, बनाइए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस रेसिपी एंजॉय कर सकें। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.